उत्रपार्त विच जिस्रीके जनान मौसम देविच परिवर्तन होर है अजीहे देविच दिन दे तापमान विच वी हलका गरावट देखनों मिल रही है ते स्वेरी शाम दी हलकी ठंड मैसूस जुरूर होन लगी है लेकिन इस बदल दे मौसम देविच एक खत्रा मुड़ त पंचकुला दे बाद डेंगु ने होर जिल्यां दे विच वी तेजी दिनाल पैर पसार ने शुरू कर देते हन। सुब्य दे विच एक हफ्ते पहला डेंगु दे रुजानना पंजात 60 मुरीज समने आ रही हैं लेकिन होन एर रफ्तार 4 गुणा तेजी दिनाल वाच चुक सुब्य पर विच बनवे म्रीजा नों अस्पताल दे विच परती करवाया गया है। दुझे पासे सुब्य दे विच डेंगु दी रुख्थाम दिल्ली एकदी थांते फोगिंग अते दवाईदा छड़काव कीता गया है। सारे शेहरां दे विच फोगिंग नहीं हो है। दुझे वाड़ां अते पिंड़ां दे विच बुखार दे नाल अनेक म्रीज परिशान है। आर एंपी प्लेटलेट्स काट होना दास्दे होयां ओना दा इलाज चल रहा है। यह नहीं नहीं पिंड़ां दे विच वी डेंगु इलाज दे देसी नुसके अपनाए जा रहे हैं। हालां कि हाई रिस्क इलाक्यां दे विच पच्वंजा सर्वेटी मा निर्दार्द कीती हैं। लेकिन कई लाक्यां दे विच फोगिंग ना होन दे वजा दे नाल मच्छर पन पर रहे हैं। मगर संबंदीत जिम्मेदारव पाग दिकारी इस मसले दे उत्ते बेर दे खाई नहीं दे रहे हैं। ऐसे ही अन देखी दिकारन पिछले साल डिंगू पीड़ता दांकडा पांसो दे नजदीक पहुंच गया सी। खेर होन जिस तरीके दे नाल मौसम दे विच परिवर्तन हो रहे हैं। अजी है दे विच मौसमी बमारियां फैलनियां आम ज मौसम नहीं है क्योंकि सेरशाम दे हलकी ठंड भी हुंदी है क्योंकि हाव बाज्यों सी स्लीवलेस कपड़े पॉनने आतां अजी हिच मच्छर कटन दी सम बावना जादा हो जान दी है उस तो बाद बुखार आते लेक पेन हुंदी है क्योंकि हट तोडवां बुखारे दे मौसम दे इंतिजाम में अपने आसपास करने चाहिए ताकि मौसमी विमारियां तो असी बच सकीए प्रबगाद प्रबगाद चाहिए प्रबगाद दे दो मौसमी विमारियां खबकाद थे ।ोड़े विमारियां विमारियां तो अजी है